यह एक भयानक कहानी है जो की रोमान से भरी हुई है। इस कहानी का मजा लेने के लिए आप यह वीडियो पूरा देखें। एक गाउव में एक बहुत ही पुराना मकान था। इस मकान के बारे में अनेका जीबोगरी वफवाहे थी। कहा जाता था कि उस मकान में एक भूट रहता है जो रात को बाहर निकलता था और गाउव के लोगों को दराता था। लेकिन कोई भी सच्चाई में उस भूट को नहीं देख पाया था। एक बार, गाउव का एक युबग, राजेश नामक था, ने निश्र किया कि वह उस मकान में रात बिता कर देखेगा कि क्या सच्च मुच में उस मकान में कोई भूट है या नहीं। लोग उसे दराने के लिए कहते थे कि वह न जाए, लेकिन उसने उनकी बातों को नजरंदाद कर दिया। बिल्कुल रात के समय, राजेश ने अपने दोस्त संजे को साथ लेकर मकान में प्रवेश किया। उन्होंने एक कमरे में अपनी शिवर स्थापित की और वहां बैट गए। कुछ समय बाद, राजेश को लगा कि उसके साथ खेलने की आवाद सुनाई दे रही है। वो अपने दोस्त संजे से बोला, क्या तुम्हें भी कुछ सुनाई दे रहा है। संजे ने कहा, नहीं, मुझे तो कुछ नहीं सुनाई दे रहा। राजेश को अजीव लगा, लेकिन फिर उसने सोचा कि शायद वह सिर्फ खुट को दरा रहा है। कुछ ही देर बाद, राजेश को लगा कि उसकी टांगे चु रहा है। वो दर कर देखने के लिए पीछे मुणा, लेकिन वहां कोई नहीं था। उसने देखा कि उसकी टांगे बिलकुल अकेली चल रही थी, जैसे कोई अद्रिश्य शक्ती उसे कीच रही हो। राजेश और संजे दोनों को दर लगने लगा। वे चल्दी से मकान से बाहर निकलने की कोशिश करने लगे, लेकिन उन्हें बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा था। वे मकान के भीपर भटकते रहे, परंतु कहीं भी बाहर नहीं निकल सके। अचानक एक अद्रिश्य शक्ती ने उन्हें फकर लिया और उन्हें अपनी गिरप्त में ले जाने लगा राजेश और संजय की चीखें पूरे गाउं में सुनाई दी लेकिन कोई भी उनकी मदद नहीं कर सका कुछ ही देर बाद उन्हें अचानकी मकान के बाहर निकाल दिया गया वे दोड़ते हुए अपने घर की ओर भागे और उस राप की घटना को कभी भूला नहीं सके वह दिन से बाद मकान में कोई और नहीं गया और गाउप की लोग भी उसके पास नहीं गये लोग कहते हैं कि वह हुँ तब भी उस मकान में रहता है और राप को वहां से घुचने वाले किसी भी व्यक्ति को अपनी गिरफ्ट में ले जाता है ये कहानी उस राप के घटना क्रम की है जो राजेश और संजे के लिए एक अध्वत और दरावनी अनुभव बन गई इसके बाद से उन्होंने किसी भी भूतिया जगह में फिरसी कदम नहीं रखा अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करें